नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of indian football. तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे isl के बारे में, क्योंकि नेक्स्ट सीजन से यहाँ पे isl में कुछ बड़े बदलाव होने जा रहे हैं, जिसमें सबसे पहला चेंज है यहाँ पे जो एशियन प्लेयर का जो एक मैंडेटरी कोटा रहता था कि हर किसी एक क्लब को यहाँ पे एक एशियन फॉरेनर्स को साइन करना है, उसको वो यहाँ पे रिमूव करने जा रहे हैं, क्योंकि हम सबको पता है कि एएफसी ने भी अपने जो कॉम्पिटिशन है उसमें भी ये रूल हटा दिया है कि आप किसी भी फॉरेन कंट्री के यहाँ पे प्लेयर को आप साइन कर सकते हो, कितने भी कर सकते हो, यहाँ पे एएफसी में ये रूल आ चुका है। बट isl में तो यहाँ पे आपका सिक्स फॉरेनर्स का ही रूल रहेगा, लेकिन उसमें अब ये मैंडेटरी नहीं रहेगा कि आपको एक एशियन प्लेयर साइन करना है। तो I think that's a good decision, क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं एशियन प्लेयर के साइन करने के चलते आप कहीं ना कहीं क्वालिटी में भी कभी-कभी यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ आपको करना पड़ता था। बट अब यहाँ पे कोई भी आप अफ्रीका या फिर यहाँ पे साउथ अमेरिका, ब्राज़ीलियन या फिर किसी भी कंट्री का प्लेयर अब यहाँ पे आप उस लेवल पे साइन कर, कर पाओगे। So that's a good decision. दूसरा यहाँ पे चेंज आ रहा है सैलरी कैप के ऊपर, जो कि एट the moment यहाँ पे 16.5 करोड़ है, उसको अब यहाँ पे वो बढ़ा के 18 करोड़ करने जा रहे हैं। एंड इससे पहले क्या था कि भाई आपकी जो सैलरी थी प्लस एक आप मार्की प्लेयर की जिसकी सैलरी यहाँ पे इस सैलरी कैप में काउंट नहीं होती थी, अब वो उसको बढ़ा के यहाँ पे दो प्लेयर्स कर रहे हैं। एंड वहाँ पे डोमेस्टिक इंटरनेशनल कोई भी प्लेयर आप इसमें रख सकते हो, तो यानी कि 18 करोड़ प्लस आउटसाइड दो यहाँ पे आप यहाँ पे क्या बोलते हैं कि मार्की प्लेयर को सैलरी कैप में से हटा सकते हो। तो उसके चलते भी यहाँ पे क्लब्स को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मार्जिन मिल जाएगा कि वो यहाँ पे ज़्यादा पैसा स्पेंड कर पाएंगे अगर आपको फॉरेनर्स के ऊपर करना है तो। तो ये भी एक दूसरा चेंज वहाँ पे वो लाने जा रहे हैं। तीसरा यहाँ पे न्यूज़ ये निकल के आ रही है कि यहाँ पे क्योंकि हम सबको पता है कि एफ एस डी एल के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट है वो 2025 में ख़त्म होने वाला है। सो यहाँ पे ये आगे आने वाले टाइम में obviously A F F and F S D L के बीच में मीटिंग होगी। एंड उसके बाद यहाँ पे जो प्रमोशन Relegation, जो Relegation का क्योंकि आपने एएफसी के साथ यहाँ पे एग्री किया था फ्रॉम नेक्स्ट सीजन, वो तो नहीं होगा, बट यहाँ पे 26-27 सीजन से यहाँ पे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो नया कॉन्ट्रैक्ट जब भी एफ एस डी एल के साथ साइन होगा तो उसमें ऑब्वियसली क्लब्स का भी शेयर रहेगा, क्योंकि क्लब्स भी यहाँ पे हर साल यहाँ पे अपनी जो फ्रेंचाइजी फीस और वो सारी फीस यहाँ पे पे करते हैं, फिर सेंट्रल क्या बोलते हैं कि रेवेन्यू पूल से उसको पैसा मिलता है। तो यहाँ पे जो नया एग्रीमेंट होगा एफ एस डी एल के साथ या फिर कोई दूसरी यहाँ पे क्या बोले कि मार्केटिंग कंपनी के साथ, उसके बाद ही यहाँ पे जो Relegation का पिक्चर है वो यहाँ पे हमें क्लियर होता हुआ दिखेगा। एंड दूसरा यहाँ पे जो सुपर कप है जो कि इस साल यहाँ पे उड़ीसा में हुआ था और उड़ीसा गवर्नमेंट ने उसको स्पॉन्सर किया था, तो उनके साथ 2 साल की डील हुई थी यहाँ पे A F F and F S D L की। तो नेक्स्ट सीजन जो यहाँ पे बताया जा रहा है कि भाई यहाँ पे सुपर कप भी आपके isl के साथ ही चलेगा यहाँ पे होम एंड अवे बेसिस पे, उसमें अभी तक यहाँ पे उड़ीसा गवर्नमेंट की ओर से यहाँ पे क्योंकि क्लियरेंस नहीं आया है, क्योंकि वो यहाँ पे आपके वो क्या बोलते हैं कि स्पॉन्सर बने हैं, तो उनसे यहाँ पे आपको पहले क्या बोलते हैं कि अप्रूवल लेना पड़ेगा कि क्या वो रेडी है कि भाई यहाँ पे जो नेक्स्ट सीजन का जो सुपर कप के मैचेस है वो आउटसाइड उड़ीसा हो। अगर वो यहाँ पे एग्री करते हैं then आपको होम एंड अवे बेसिस में देखने को मिलेगा, अदरवाइज यहाँ पे चांसेस है कि फिर से आपको एक सेंट्रलाइज वेन्यू पे ही सुपर कप होता हुआ देखने को मिलेगा। So this are the changes जो यहाँ पे एट the moment expect किए जा रहे हैं। एंड ये यहाँ पे अभी एट the moment isl के जो ऑर्गेनाइजर्स हैं वो यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। क्लब्स को भी यहाँ पे इनफॉर्मली यहाँ पे बता दिया गया है।
बहुत जल्द यहाँ पे इसके रिगार्डिंग आपको ऑफिशियल स्टेटमेंट भी देखने को मिल सकते हैं। तो let me know guys, आप क्या सोचते हो इस सारे चेंजेस के बारे में और आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं गाइस यहाँ पे हमारे जो AIFF के प्रेसिडेंट है मिस्टर कल्याण चौबे, उन्होंने रिसेंटली यहाँ पे थाईलैंड में यहाँ पे जो AFC के प्रेसिडेंट है शेख बिन सलमान उनके साथ एंड यहाँ पे जो AFC के सेक्रेटरी जनरल है उनके साथ मीटिंग की है एंड उनसे रिक्वेस्ट किया है कि AFC को यहाँ पे इंडिया में एक अपना जो कोच एजुकेटर है वो यहाँ पे डेप्यूट करना चाहिए, ताकि इंडिया के जो कोचिंग कोचेस है उनको और भी ज़्यादा बेटर तरीके से यहाँ पे कोचिंग का, का जो यहाँ पे क्या बोलते हैं कि लर्निंग से वो मिल पाए। एंड दूसरा उन्होंने यहाँ पे AFC से रिक्वेस्ट की थी की है कि एक यहाँ पे कोचिंग एजुकेटर का एक प्रोग्राम आप हमको यहाँ पे डेवलप करके दीजिए, क्योंकि हम सबको पता है कि इंडिया में जो कोचेस है एंड जिस तरह से हमारे यहाँ पे एट the moment सारी चीज़ें चल रही है, कोचिंग में काफ़ी बड़ा इंप्रूवमेंट लाने की ज़रूरत है। इस तरह से कोई अगर सेंट्रल कोई एक कोच एजुकेटर अपॉइंट होगा तो उससे भी काफ़ी ज़्यादा आप वर्कशॉप के थ्रू एंड उनके जो प्रोग्राम के थ्रू आप यहाँ पे डेफिनेटली कोचिंग में भी इंप्रूवमेंट ला सकते हो। तो this is the request from the AIFF president to AFC. Let's see वो यहाँ पे इस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करते हैं एंड कब तक ये सारी चीज़ें यहाँ पे इंप्लीमेंट होती है। I think that will be interesting to see. Next अब बात करते हैं गाइज यहाँ पे ट्रांसफर्स के बारे में। तो उसमें भाई यहाँ पे सबसे पहले जीतेश्वर सिंह, जिसकी कुछ टाइम पहले न्यूज़ आ रही थी कि भाई चेन्नई एफसी को लीव कर सकते हैं, तो उनको उनको भाई यहाँ पे चेन्नई एफसी ने एक और साल के लिए यहाँ पे क्या बोलते हैं कि सिक्योर कर लिया है। एंड ओवन कोयल ने भी बोला है कि Jiteshwor is crucial player for me in next season. So एक साल का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन यहाँ पे जीतेश्वर सिंह को दे दिया गया है। नहीं से पोटेंशियली एक्साइटिंग प्लेयर, जिस तरह से उनका गेम प्ले है, जिस तरह से वो खेले है भी है इस सीजन, तो उनको यहाँ पे उन्होंने डन कर लिया है। दूसरी साइड यहाँ पे जो बांग्लादेश का क्लब है बसुंधरा किंग्स, उनके यहाँ पे एक दो प्लेयर एंड कोच का यहाँ पे रूमर आ रहा है कि यहाँ पे ISL क्लब्स उसमें इंटरेस्टेड हैं। उसमें भी बंगाल के क्लब का यहाँ पे क्या बोलते हैं कि नाम आ रहा है कि वो यहाँ पे इंटरेस्टेड है। एट the moment तो ये रूमर्स ही है, जिसमें ऑब्वियसली प्लेयरों में अगर हम बात करें तो मिगेल हरेरा जो उनके मिडफील्डर थे, हमने देखा उनको यहाँ पे एफसी कप में जब वो ओडिशा एफसी एंड मोहन बगान के सामने खेले, he was a brilliant player. And दूसरे उनके captain Robinho, another Brazilian, and जिस तरह से उन्होंने भी यहाँ पे isl में isl के जो मोहन बगान एंड ओडिशा एफसी के जो डिफेंडर्स थे उनको जिस तरह से उन्होंने यहाँ पे नचाया था, तो ये दो प्लेयर के पीछे यहाँ पे ISL क्लब्स है। और दूसरा यहाँ पे उनके जो कोच है यहाँ पे ओस्कार ब्रुजोन स्पेनियार्ड, उनको भी यहाँ पे ISL क्लब्स टारगेट कर रहे हैं। सो ये एट द मोमेंट रूमर्स है, अगर ये होप पॉसिबल हो पाता है then I think it will be a great great signings. But Basundhara Kings से यहाँ पे प्लेयर साइन करना I think it will be difficult, because वो भी भाई यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं, तो उनकी सैलरीज में मेरे को नहीं लगता कि उतना ज़्यादा कोई यहाँ पे जो ISL क्लब्स यहाँ पे ऑफर कर रहा होगा वो यहाँ पे बहुत बड़ा डिफरेंस होगा। अगर होगा भी तब भी थोड़ा सा ही डिफरेंस होगा। तो I think it will be really difficult कि प्लेयर एंड कोच को यहाँ पे कन्विंस करना कि आप यहाँ पे isl में पहले जुड़े। So that will be interesting to see. But अगर होता है then I think it's a good thing for a club and and for the ISL obviously कि इस तरह के प्लेयर आपको यहाँ पे लीग में खेलते हुए देखने को मिलेंगे।
अब लास्ट में बात करते हैं गाइस यहाँ पे IWL 2 का जो यहाँ पे फाइनल राउंड है वो आज से किक ऑफ होने जा रहा है। एंड ये आप मैचेस देख पाओगे यहाँ पे indian football के यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पे सिक्स क्लब ने यहाँ पे फाइनल राउंड में क्वालिफाई किए है, जिसका लिस्ट आप देख सकते हो। तो ये सारे क्लब्स यहाँ पे फाइनल राउंड खेलेंगे। Single leg round robin format में सेंट्रलाइज वेन्यू पे खेला जाएगा। एंड इसके बाद यहाँ पे सारे मैचेस खेले जाने के बाद जो भी टॉप टू टीम होंगी वो यहाँ पे नेक्स्ट सीजन IWL के लिए क्वालिफाई कर जाएगी। तो this is at the moment the currently the format of IWL 2 and let's see यहाँ पे कौन सी दो नई क्लब्स हमें IWL में नेक्स्ट सीजन देखने को मिलती है, वो देखना इंटरेस्टिंग यहाँ पे बन जाएगा। So that's it from my side is regarding today's indian football news. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Keep supporting indian football, don't forget to like, share, subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।